सभी जिला विद्यालय निरीक्षकों को शासन की ओर से निर्देश जारी है। क्या बोर्ड एग्ज़ाम को लेकर के बड़ी अपडेट है, इसे साझा करने के लिए हम आपसे जुड़ चुके हैं। देखिए, आज के न्यूज़पेपर में दिया गया है कि बोर्ड परीक्षा में परीक्षार्थियों को अब नहीं उतारने होंगे जूते मोजे। साथ ही क्या बड़ी अपडेट है, क्या निर्देश दिए गए हैं और भी इन सारी चीज़ों की जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। देखिए, प्रयागराज का ये न्यूज़ है कि यूपी बोर्ड परीक्षा देने जा रहे परीक्षार्थियों को बड़ी राहत शासन की तरफ से दी गई है। यानी जो बच्चे भी परीक्षा में सम्मिलित होंगे बोर्ड एग्ज़ाम में, उनको बड़ी राहत मिली है। ये राहत क्या है शासन की तरफ से दी गई? बोर्ड परीक्षा के दौरान परीक्षार्थियों को पहले की तरह जूते मोजे नहीं उतारने होंगे। इस संबंध में शासन की तरफ से यूपी बोर्ड सचिव समेत सभी जिलों के जिला विद्यालय निरीक्षकों को निर्देश जारी कर दिए गए हैं। बोर्ड परीक्षा में नकल रोकने की व्यवस्था के अंतर्गत परीक्षा से पूर्व ही परीक्षार्थियों की तलाशी के दौरान जूते मोजे उतरवा लिए जाते थे। इसके बाद पूरे समय परीक्षार्थी नंगे पैर परीक्षा देते थे। फरवरी में चूँकि हल्की ठंड होने के कारण परीक्षार्थियों को काफ़ी समस्या होती थी, लेकिन शासन के आदेश के बाद परीक्षार्थियों को इस परेशानी से निजात मिलेगी। यानी पहले तलाशी ली जाती थी, नकल रोकने की व्यवस्था के अंतर्गत छात्रों की तलाशी ली जाती थी और उनके जूते मोजे उतरवा लिए जाते थे। इसके बाद पूरे समय परीक्षार्थी जो होते थे वो नंगे पांव बैठ करके परीक्षा देते थे। ऐसे में फरवरी में जब हल्की ठंड होती थी तो काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता था छात्रों को। इसको दृष्टिगत रखते हुए शासन की तरफ से यह आदेश दिया गया है कि अब जूते मोजे नहीं उतरवाए जाएंगे, जिससे कि जो छात्र हैं उनको इस परेशानी से निजात मिलेगी, यानी छुटकारा मिलेगा। आगे दिया गया है न्यूज़ इसके अंतर्गत ही कि इसके साथ ही शासन की तरफ से निर्देश जारी किया गया है कि परीक्षा के दौरान गलत विषय, तिथि एवं पाली का प्रश्न पत्र नहीं खोल सकते। ये निर्देश दिए कि परीक्षा के दौरान आप किसी गलत विषय, तिथि यानी अगली कोई तिथि हो उसकी, या पाली का प्रश्न पत्र नहीं खोल सकते। साथ ही परीक्षा के विषय में मीडिया को किसी भी प्रकार की ब्रीफिंग करने पर भी रोक लगाई गई है। परीक्षा से संबंधित किसी भी विषय पर आप मीडिया को ब्रीफिंग नहीं करेंगे, इस पर भी रोक लगा दी गई है। परीक्षा केंद्र पर बालिकाओं की तलाशी सिर्फ महिला अध्यापिकाओं द्वारा ही ली जाएगी। परीक्षा केंद्रों पर लगे सीसीटीवी कैमरों और वॉइस रिकॉर्डिंग की प्रभावी रूप से प्रतिदिन जांच करने का निर्देश भी दिया गया है। अगर दोनों सही ढंग से कार्य नहीं करते हैं तो तत्काल केंद्र व्यवस्थापक को उसे ठीक कराने का निर्देश देने की जिम्मेदारी स्टैटिक मजिस्ट्रेट की होगी। केंद्रों पर ड्यूटी करने वाले कक्ष निरीक्षकों तथा अन्य कर्मचारियों के परिचय पत्र की भी जांच की जाएगी। इतना ही ये न्यूज़ था। बाकी एक और इसमें न्यूज़ दिया गया है कि डबल लॉकर में प्रवेश।
का रखना होगा रिकॉर्ड। प्रयागराज से ये न्यूज़ है कि बोर्ड परीक्षा के दौरान स्ट्रांग रूम की सुरक्षा को लेकर भी प्रमुख सचिव दीपक कुमार की तरफ से गाइडलाइन जारी की गई है। बोर्ड परीक्षा के दौरान प्रश्न पत्र का बंडल निकालने और बचे प्रश्न पत्र को वापस रखने आदि कार्यों में कई बार उसे खोलना पड़ता है। ऐसे में परीक्षा केंद्रों पर बने स्ट्रांग रूम और उसके डबल लॉकर की सुरक्षा और प्रश्न पत्रों की गोपनीयता प्रभावित होने की आशंका होती है। इसी को देखते हुए शासन की तरफ से नई व्यवस्था लागू की गई है। इसमें परीक्षा केंद्रों पर बने स्ट्रांग रूम में कितनी बार प्रवेश किया गया और किसने किया, इसका भी रिकॉर्ड एक रजिस्टर में दर्ज करना होगा। यानी कुल मिलाकर के यूपी बोर्ड को काफ़ी सख्त कर दिया गया है और बोर्ड की तरफ से काफ़ी कड़े निर्देश है। और चूँकि जो विद्यार्थियों ने अच्छी प्रकार से तैयारी की है उनके लिए किसी प्रकार की दिक्कत नहीं है, परंतु जो अब तक नहीं तैयारी किए हैं उनसे अनुरोध है कि वो अच्छे से अपनी पढ़ाई करें और साथ ही पूरी तैयारी के साथ वो परीक्षा में सम्मिलित हों। बहुत सारी शुभकामनाएँ। धन्यवाद। जय हिंद। महादेव।